ओम गणेशाय नमः। आइए सुनते हैं अखुरथ संकष्टी चतुर्थी कब है, पूजा विधि और महत्व तथा इस दिन क्या करें क्या ना करें। ज्योतिष में इस दिन भगवान गणेश की पूजा का महत्व बताया गया है। मान्यता है कि विधि विधान से भगवान गणेश की पूजा करने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इस माह की 11 तारीख को अखुरथ संकष्टी चतुर्थी पड़ रही है। इस दिन भगवान गणेश की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। मान्यता है अखुरथ संकष्टी चतुर्थी को व्रत रखने और पूजा करने से भगवान गणेश की कृपा प्राप्त होती है और संकटों से मुक्ति मिलती है। आइए जानते हैं अखुरथ संकष्टी चतुर्थी का मुहूर्त। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अखुरथ संकष्टी चतुर्थी पौष माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को पड़ रही है। चतुर्थी तिथि 11 दिसंबर 2022 को शाम चार बजकर चौदह मिनट से शुरू होकर अगले दिन 12 दिसंबर 2022 को शाम छह बजकर अड़तालीस मिनट पर समाप्त होगी। 11 तारीख को ही चंद्रोदय होगा। ऐसे में अखुरथ संकष्टी चतुर्थी का व्रत 11 दिसंबर को ही रखा जाएगा। वहीं अखुरथ संकष्टी चतुर्थी पर चंद्रोदय का बहुत महत्व होता है। व्रत रखने वाले लोग चंद्र दर्शन और चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही पारण करते हैं। चंद्रोदय करीब रात आठ बजकर एक मिनट पर होगा। अखुरथ संकष्टी चतुर्थी का महत्व। अखुरथ संकष्टी चतुर्थी के दिन व्रत रखने और भगवान गणेश की पूजा करने से सभी कष्ट दूर होने की मान्यता है। वहीं रुके हुए काम बनने में सुख समृद्धि भी प्राप्त होने की मान्यता है। अखुरथ संकष्टी चतुर्थी पूजा विधि।
इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान के बाद साफ कपड़े पहने, पूजा स्थल की सफाई कर गंगा जल से शुद्ध करें, भगवान गणेश की विधि विधान से पूजा करें, फल और लड्डू का भोग लगाएं। पूजा के बाद व्रत का संकल्प लें। शाम के समय चंद्रमा को अर्घ दें, गणेश चालीसा और गणेश पाठ करें। संकष्टी चतुर्थी के दिन गणेश जी की पूजन में भूलकर भी तुलसी नहीं चढ़ानी चाहिए। पौराणिक कथा के अनुसार गणेश जी ने तुलसी जी का विवाह प्रस्ताव ठुकरा दिया था, जिसके बाद तुलसी जी ने गणेश जी को दो विवाह का श्राप दिया था। तो वहीं गणेश जी ने तुलसी जी का विवाह एक राक्षस के साथ होने का श्राप दिया। इसके बाद गणेश पूजन में तुलसी का प्रयोग नहीं किया जाता। गणेश पूजन में मूसक को न सताएं। संकष्टी व्रत रख रहे हैं तो इस दिन भूल से भी गणेश जी की सवारी मूषक यानी चूहे को सताना नहीं चाहिए। ऐसा करने से गणेश जी नाराज हो सकते हैं। काले रंग के कपड़े ना पहने। संकष्टी व्रत करते समय महिलाएं भूलकर भी काले रंग के कपड़े न पहने। इस दिन पीले या लाल रंग के कपड़े पहनना शुभ फलदायक होता है। पैरों पर नहीं पड़े अर्घ के छींटे। संकष्टी पूजा में चंद्रमा को जल में दूध और अक्षत मिलाकर अर्घ दिया जाता है, लेकिन अर्घ देते समय ध्यान दें कि अर्घ के जल की छींटें पैरों पर नहीं पड़नी चाहिए। सकट चौथ पूजा विधि। संकष्टी चतुर्थी के दिन सुबह लाल वस्त्र धारण कर लें। इसके बाद भगवान गणेश की पूजा करें। गणेश जी को लड्डू बेहद पसंद होते हैं। ऐसे में इस दिन की पूजा में अन्य भागों के साथ आप बूंदी के लड्डू का भोग लगा सकते हैं। लड्डू के अलावा इस दिन गन्ना, शकरकंद, गुड़, तिल से बनी वस्तुएं, गुड़ से बने हुए लड्डू और घी अर्पित करना बेहद ही शुभ माना जाता है।